ये किसको बेवकूफ़ बना रही है Mumbai पुलिस? किसको बेवकूफ़ बना रही है? Subramanian Swamy ने लिखा है इस लेटर के अंदर PM को कि ये कवर करने की कोशिश कर रही है Mumbai पुलिस इसको। ये Subramanian Swamy ने PM को लिखा है। अब न्याय की जो आस है पूरे भारत के अंदर इतना बड़ा कैंपेन चला, Pyara Hindustan आप लोगों ने, शरण जी। और मैं आपको बताना चाहता हूँ व्यूवर्स, हम आपके कमेंट्स पढ़ते हैं और इतने कमेंट्स आप लोग हम लोगों को कर रहे हैं ना, मुझे नहीं लगता आज तक किसी मामले में इतने कमेंट्स हुए। और आपके कमेंट्स ना ईशकरण भंडारी और डॉक्टर Subramanian Swamy भी पढ़ रहे हैं। और ऐसा नहीं है, मैं आपके नाम भी जानता हूँ, हीरा ठनकी है और वहाँ पे जो तृप्ति और बहुत सारे लोगों ने हमें लिखे हैं। और जितना आपने किया ना, Subramanian Swamy सर ने बोला कि आप लोगों के वजह से ही हम हाई कोर्ट जा रहे हैं और हम सुप्रीम कोर्ट में बात रखेंगे। भारत के अंदर इतना बड़ा आंदोलन खड़ा हुआ है Public की वजह से, क्योंकि लॉजिक मांगता है सुप्रीम कोर्ट। भाई आप किस बात के लिए चाहिए, Mumbai पुलिस तो कर रही है इन्वेस्टिगेशन, सीबीआई क्यों चाहिए? भाई ये डिमांड जो देश की जनता कर।
नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। और आज फिर से लेकर आए हैं हम Sushant Singh Rajput के मुद्दे को लेकर, जिस तरीके से एक के बाद एक खुलासा होता जा रहा है। और Subramanian Swamy ने ये केस अपने हाथ में तो ले ही लिया है। उन्होंने शुरुआत में कहा था कि ये तीन मस्कीटर जो Bollywood में मौजूद है वो उसको लेकर चुप क्यों है, और बाद में उन्होंने दुबई में जो इनके पास संपत्ति है उसको लेकर भी सवाल जवाब किए। तो आज Subramanian Swamy की तरफ से एक चिट्ठी लिख दी गई है PM Narendra Modi के लिए। और इससे पहले ईशकरण भंडारी जो कि इस केस को इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, उन्होंने महाराष्ट्र की पुलिस कमिश्नर को एक चिट्ठी लिखी थी। तो इन सारे तमाम मुद्दों पर हम बात करेंगे Manjeet Singh Dagar से। तो सर जी, जो Subramanian Swamy के हाथ में जो केस आया और इन्होंने अब कसम खा ली है कि अब Sushant Singh Rajput को न्याय दिलवा कर ही रहना है, क्या कहना चाहेंगे इस पर?
Subramanian Swamy जी कहते हैं कि पहले हम छेड़ते नहीं हैं और जब एक बार छेड़ देते हैं फिर हम छोड़ते नहीं हैं। Subramanian Swamy ने आज प्राइम मिनिस्टर Modi को लेटर लिखा, वो लेटर की कॉपी मेरे पास है और ये इस लेटर की कॉपी में उन्होंने क्लियरली ये बोल दिया है कि भाई हमारे सोर्सेज से हमको जानकारी हुई है कि Mumbai में जिस तरीके से उनकी रहस्यमय तरीके से उनका जो मौत हुई है, ये तो बाद में चलेगा, पता चलेगा कि हत्या है या सुसाइड भी अगर है तो अगर प्रोत्साहित किया गया है ना शरण जी सुसाइड के लिए, तो Mumbai पुलिस कमिश्नर को 11 जुलाई को Subramanian Swamy ने लेटर लिखा, उसके अंदर लिखा है कि सेक्शन 306 और सेक्शन 308 जो ये कहते हैं, 308 सेक्शन ये कहता है कि अगर कोई सुसाइड के लिए प्रोत्साहित करता है तो उसको 10 साल तक की सज़ा होगी। ये सुन लें ये लोग। और दूसरी बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ, इसके अंदर उन्होंने जो लेटर लिखा है ये Mumbai पुलिस कमिश्नर को बोला है कि आप इलेक्ट्रॉनिक एविडेंसेस को प्रिजर्व करके रखिए। इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस मतलब लैपटॉप हुआ, मोबाइल फ़ोन हुए, इसके अलावा सीसीटीवी कैमरे हुए, इनको आप रखिए प्रिजर्व करके, उससे ये पता लगेगा कौन-कौन लोग वहाँ पे आए थे, वहाँ क्या-क्या इंसिडेंट्स हुए थे। दूसरी बात, ये लेटर लिख दिया। इसके अलावा एक लेटर ईशकरण भंडारी जो कि एसोसिएट एडवोकेट हैं डॉक्टर Subramanian Swamy की तरफ से इस मामले में अपॉइंट किए गए हैं, और उन्होंने भी लेटर लिखा है। ये 10 जुलाई को लेटर लिखा गया है, इसके अंदर उन्होंने उस लेटर के अंदर रेफरेंस भी दिए हैं। अच्छा चलो ठीक है, लेटर से आगे निकल करके मैं अब इसमें बात करता हूँ। सीबीआई इंक्वायरी की डिमांड है।
सीबीआई इंक्वायरी के लिए भारत सरकार जो रिकमेंड कर सकती है और वो भारत सरकार को परमिशन है, प्राइम मिनिस्टर को लिखा है। लेकिन Subramanian Swamy का ये कहना है कि अगर प्राइम मिनिस्टर Modi जी अगर इस पे अगर कोई साइलेंट रहेंगे या जवाब नहीं देंगे तो फिर हम हाई कोर्ट जा सकते हैं, क्योंकि हम डायरेक्ट हाई कोर्ट जाएंगे, हाई कोर्ट पूछेगा आप तो रूलिंग party के हैं, आप ने पहले प्राइम मिनिस्टर से अर्जी लगाइए, उसके बाद आप हमारे पास में आइए। तो पहले हम वेट करेंगे। पहले हमने Mumbai पुलिस कमिश्नर को भी दे दिया और उन्होंने यहाँ तक कहा है, Subramanian Swamy का ये कहना है कि उसने शिवसेना नेताओं से बात कर ली है और शिवसेना नेता उस मामले में पॉजिटिव हैं और उन्होंने कहा ठीक है आप केंद्र सरकार से रिकमेंड कराई, क्योंकि वो दबाव में भी है। इस समय उनके साथ गठबंधन में कौन है? एनसीपी। इस समय वहाँ का होम मिनिस्टर जो है ना महाराष्ट्र का, वो एनसीपी का अनिल देशमुख है और जो बहुत सारे मंत्रालय उनको मिले हुए हैं, Congress भी वहाँ पे सत्ता के अंदर है। तो अब फिलहाल क्या है, इस लेटर के अंदर पता है Subramanian Swamy ने क्या लिखा है? उन्होंने लिखा है कि पुलिस इसको कुछ लोग बड़े लोगों के दबाव में कवर इस इसको जो है कवर कवर कर रही है, इसको किसी तरीके से इसको दबाने की कोशिश कर रही है। तो दबाने की कोशिश, प्राइम मिनिस्टर को लेटर लिख के बोला कि दबाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन हम इसको दबने नहीं देंगे। और उसके बाद में हाई सुप्रीम कोर्ट है, डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट जाएंगे प्राइम मिनिस्टर, क्योंकि जब केंद्र सरकार को आप अर्जी लगाते हैं ना तो फिर आप सुप्रीम कोर्ट जाते हो। अगर आप अर्जी लगाते हैं महाराष्ट्र सरकार को तो फिर आप हाई कोर्ट जाते हैं, बॉम्बे हाई कोर्ट के अंदर जाते हैं। और आपको मैं बता देना चाहता हूँ आज, शेरिन जी, जो प्रत्यूषा बनर्जी का सुसाइड हुआ था ना, उसके माँ बाप ने बोला है, आप जाके चेक कर लीजिए गूगल पे, आपको समान रिपोर्ट, उन्होंने माँ बाप ने बोला है उसको मर्डर मानते हैं इस मामले को। और जिया खान की जो माँ है राबिया खान, उसने भी लेटर लिखा है प्राइम मिनिस्टर को, वो भी इसको जो है मर्डर मानती है। और उन्नीस सौ अट्ठानवे में दिव्या भारती की फाइल बंद कर दी गई थी और जो है उस फाइल को भी सुसाइड मान करके बंद कर दिया। मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि उन्नीस सौ नब्बे से लेकर के दो हज़ार बीस तक जितनी भी Bollywood के अंदर मौत हुई है, चाहे रहस्यमय मौत है चाहे हत्याएं हुई हैं, किसी मामले में सजा नहीं हुई आज तक। ये क्यों नहीं, कितना बड़ा मामला है ये। अच्छा, अब आ जाइए इस मामले पर कि Sushant Singh Rajput के मामले में Mumbai पुलिस की जो इन्वेस्टिगेशन अब तक चौंतीस से ज़्यादा लोगों को बुला लिया है। रेशमा शेट्टी को बुलाया उन्होंने, जो कि Salman Khan की एक्स मैनेजर रही हैं, अभी आजकल वो अक्षय कुमार की मैनेजर हैं, इससे पहले आलिया भट्ट की मैनेजर भी रह चुकी हैं। और उन्होंने जो है किसको बुलाया, आदित्य चोपड़ा का जो यशराज प्रोडक्शन है उनके कॉन्ट्रैक्ट में बंधे थे कौन, Sushant Singh Rajput. उस आदित्य चोपड़ा ने उसको दूसरे बैनरों में काम नहीं करने दिया, उन कहा कि मेरे कॉन्ट्रैक्ट में काम नहीं करने दूंगा। इस काम के लिए संजय लीला भंसाली, संजय लीला भंसाली ने चार करोड़ पैंतालीस लाख रुपए दिए आदित्य चोपड़ा के प्रोडक्शन हाउस को कि भाई छोड़ दो इसको और छोड़ करके इसे जो हमारे, मैं, मुझे इसे अपनी फिल्मों में लेना है। लेकिन ये पैसे किसको दिए? कास्टिंग हेड है, कास्टिंग डायरेक्टर है आदित्य, आदित्य चोपड़ा के प्रोडक्शन हाउस की, कौन? शानू शर्मा, जिससे Mumbai पुलिस ने भी इंटेरोगेशन की है। लेकिन मामला ये, आदित्य चोपड़ा से Mumbai पुलिस ने पूछताछ क्यों नहीं करी अब तक? अरे उसी के कॉन्ट्रैक्ट में ब-, बंधा था, उसी आदमी ने तो जो दूसरे बैनरों में काम नहीं करने दिया उसको क्यों नहीं बुलाया? और संजय लीला भंसाली जी क्या करें Mumbai पुलिस को? संजय लीला भंसाली कह रहे हैं कि वो तो खुद छोड़ दी Film उसने, Sushant Singh Rajput ने। अरे क्या बात कर रहे हैं आप, खुद छोड़ दी उसने। आपने चार लाख पै-, चार, चार करोड़ पैंतालीस लाख रुपए किस बात के लिए दिए, दिए थे आदित्य चोपड़ा को? अरे संजय लीला भंसाली ने चार करोड़ पैंतालीस लाख रुपए उसको दिए थे आदित्य चोपड़ा को किस बात के लिए दिए? ताकि मेरी फिल्मों में काम करे ये। किस किस Film में? पद्मावत में, रामलीला में और बाजीराव मस्तानी में। इन तीन फिल्मों के लिए लेना चाहते थे संजय लीला भंसाली। और संजय लीला भंसाली के प्रोडक्शन हाउस में असिस्टेंट डायरेक्टर थे संदीप सिंह, जो कि Sushant Singh Rajput के फ्रेंड थे। उन्होंने रिकमेंड किया था उनको कि इनको लीजिए आप, और उन्होंने तैयारी कर ली और Film जो है ये सारा काम हुआ। लेकिन अब संजय लीला भंसाली जो इस तरह का Mumbai पुलिस को जो जानकारी दे रहे हैं, वो जानकारी तो फिर ठीक नहीं है, वो तो गलत जानकारी है। आप किस बात के लिए पैसे दे रहे थे आदित्य चोपड़ा को? अब आ जाइए नेक्स्ट मामले पे। शेखर कपूर, शेखर कपूर पानी Film बनाना चाहते थे किसके प्रोडक्शन हाउस में? यशराज फिल्म्स के प्रोडक्शन हाउस में। यशराज फिल्म्स पैसा लगाती, Film बनाते शेखर कपूर। लेकिन उस पानी Film को जो है आदित्य चोपड़ा ने क्यों बंद कर दिया? उसके एक जो करेक्टर था गोरा, उसके लिए Sushant Singh Rajput ने सारी तैयारी कर ली, लेकिन उसको क्यों बंद कर दिया? क्योंकि कन्फ्लिक्ट हो गए। किसके बीच? शेखर कपूर और आदित्य चोपड़ा के बीच कन्फ्लिक्ट हो गया। और वो बहुत ही महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट था ले और बहुत एम्बिशियस था, बहुत पैसा लगना था उसमें, लेकिन उस पानी के प्रोजेक्ट को बंद कर दिया। Sushant Singh Rajput रोए और फोन किया शानू शर्मा को, जो कि कास्टिंग हेड थी आदित्य चोपड़ा की, उसे फोन करके कहा कि भाई ये काय को रोक रहे हो, हमने तो तैयारी भी कर ली इसकी, क्या खेल है आपका बताइए, क्या आफत है ये, किस बात के लिए रोक रहा है? और इसके अलावा जब आदित्य चोपड़ा जब वो फिल्में करना चाहता था, संजय लीला भंसाली क्या है भैया कॉन्ट्रैक्ट में बंधा है, तेरे को Film नहीं करने दूंगा। फिर आखिरकार Sushant Singh Rajput के पास इतना पैसा आ गया फिल्में कर करके, उसने उसका कॉन्ट्रैक्ट तोड़ दिया, जा तू जा भाई, मैं तू कर ले केस कर ले मेरे ऊपर, और उसने कॉन्ट्रैक्ट तोड़ दिया। बहुत रोए भी थे, तब तक तो करियर बहुत नीचे चला गया उसका ढलान पे। फिर एम एस धोनी नाम की Film मिल गई। अब आ जाइए Karan Johar पे। Karan Johar की Film थी ड्राइव। ड्राइव Film के कॉन्ट्रैक्ट में लिखा है कि ये थिएटर पे रिलीज होगी, लेकिन रिलीज कहाँ पे किया उसे? नेटफ्लिक्स पे रिलीज किया। एकदम राइट बोलिए आप। एक नवंबर 2019 को नेटफ्लिक्स पे रिलीज किया उसको। क्यों किया भाई नेटफ्लिक्स पे रिलीज? किसके दबाव में किया Karan Johar ने ये काम? तो Karan Johar से पूछताछ होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए? सिरन जी आप बताइए मुझे। आदित्य चोपड़ा से पूछताछ होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए? लेकिन की है क्या, की है क्या? किसको बुला रहे हैं आप? उनके जो उनके प्रोडक्शन हाउस में छोटे मोटे डायरेक्टर काम करते हैं उनको बुला रहे हैं। ये किसको बेवकूफ़ बना रही है Mumbai पुलिस? किसको बेवकूफ़ बना रही है? Subramanian Swamy ने लिखा है इस लेटर के अंदर PM को कि ये कवर करने की कोशिश कर रही है Mumbai पुलिस इसको। ये Subramanian Swamy ने PM को लिखा है। और अब महाराष्ट्र के अंदर जो, जो मामला है सारा, इस समय तीन तीन पार्टियों की सरकार है और वहाँ पर एनसीपी के हाथ में वहाँ का होम मिनिस्ट्री है। एनसीपी जो है एक ऐसी party है जिस जो आप मैं कह सकता हूँ शरद पवार के कैसे कैसे लोगों से लिंक है बताइए। अंडरवर्ल्ड के लिंक की बात करिए, ex raw chief, ex raw officer है एन के सूद, उन्होंने वीडियो जारी करके कहा है कि अंडरवर्ल्ड का हाथ हो सकता है Sushant Singh Rajput की हत्या में। मैंने नहीं कहा है, ये किसने कहा है? एन के सूद ने कहा है। और इसके Subramanian Swamy ने जब वीडियो में लाइव आए थे वो इस करण भंडारी के साथ, उसमें उन्होंने भी रेफरेंस दिया था, लेकिन डॉक्टर स्वामी का कहना ये देखो पहले से ही हम कुछ मान के नहीं बैठेंगे, हम ना सुसाइड मान के बैठेंगे ना हम हत्या मान के, हम लीगली चलेंगे, कानूनन चलेंगे हम, क्योंकि हमें सीबीआई इन्वेस्टिगेशन पे यकीन है। सेंट्रल एज-, सेंट्रल जो एजेंसी है सीबीआई, वो इसमें जांच करे और इसके सारे तथ्य निकाले और तब जो जनता के सामने सच्चाई आनी चाहिए। फिल्में रोकने का जब अब तक लोग कह रहे थे किसने फिल्में रुकवाई, ऐसा मीडिया में सोशल मीडिया में खुल के आ गया ना, कौन कौन है, लो सुन लो नाम कौन कौन है। आदित्य चोपड़ा है, और Karan Johar है, और ये ये लोग तो जो है वो थे जिनके कॉन्ट्रैक्ट में बने थे। ये जो अब उनकी जांच होनी चाहिए उन लोगों की, लेकिन नहीं हो रही आज। अब मामला आता है Sushant Singh Rajput जो थे वो हाईली क्वालिफाइड पर्सन थे और वो फिल्मों में आए और उन्होंने पवित्र रिश्ता से अपना कार्य शुरू किया। एकता कपूर जी ने उनको आगे बढ़ाया। एकता कपूर जी के कारण उनको फिल्में मिली। शुद्ध देसी रोमांस पहली Film थी यशराज फिल्म्स के अंदर, वैसे काई पोची पहली Film थी, उनको मिली और उसने काम आगे बढ़ाया और वो इतने बड़े स्टार बनते चले गए। एम एस धोनी जैसी Film की सचिन तेंदुलकर ये कह रहे थे जब वो नेट पे प्रैक्टिस कर रहे थे बॉम्बे के अंदर, अरे भाई ये तो प्रोफेशनल क्रिकेट खेल सकता है, ये बंदा इतने अच्छे शॉट मारता है, इतने बढ़िया इसने लॉन्ग ड्राइव और ये जो ऑफ ड्राइव और इस, इस तरीके से ये क्रिकेट खेलता है, हेलीकॉप्टर शॉट भी मार देता है। खुद मैं India टुडे के program में Sushant Singh Rajput अब लाइव अपनी आंखों से मैंने उसका इंटरेक्शन देखा है, मुझे बहुत अच्छा फील हुआ था। जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम के अंदर हुआ था वो, 2016 की बात मैं आपको बता रहा हूँ, माइंड रॉक का इवेंट था। अब मसला सारा ये आ जाता है कि इन तमाम इंसिडेंट्स को देख करके कि अब न्याय की जो आस है पूरे भारत के अंदर इतना बड़ा कैंपेन चला Pyara Hindustan आप लोगों ने, शरण जी, और मैं आपको बताना चाहता हूँ व्यूवर्स, हम आपके कमेंट्स पढ़ते हैं और इतने कमेंट्स आप लोग हम लोगों को कर रहे हैं ना, मुझे नहीं लगता आज तक किसी मामले में इतने कमेंट्स हुए और आपके कमेंट्स ना इस करण भंडारी, डॉक्टर Subramanian Swamy भी पढ़ रहे हैं, और ऐसा नहीं है मैं आपके नाम भी जानता हूँ, हीरा ठनकी है और वहाँ पे जो तृप्ति और बहुत सारे लोगों ने हमें लिखे हैं। और जितना आपने किया ना, Subramanian Swamy सर ने बोला कि आप लोगों के वजह से ही हम हाई कोर्ट जा रहे हैं और हम सुप्रीम कोर्ट में बात रखेंगे। भारत के अंदर इतना बड़ा आंदोलन खड़ा हुआ है Public की वजह से, क्योंकि लॉजिक मांगता है सुप्रीम कोर्ट, भाई आप किस बात के लिए चाहिए, Mumbai पुलिस तो कर रही है इन्वेस्टिगेशन, सीबीआई क्यों चाहिए, भाई ये डिमांड जो देश की जनता कर रही है। और
सर यहाँ पे जैसे कि आपने कहा कि देश की जनता डिमांड कर रही है Sushant Singh Rajput को न्याय दिलाने के लिए, तो इन लोगों के ऊपर क्या असर पड़ेगा जो इस मामले को दबाना चाहते हैं? जैसे आपने कहा कि Subramanian Swamy ने ही कहा है कि Mumbai की पुलिस उसे कवर अप करने की कोशिश कर रही है, Bollywood में से कुछ ऐसे सेलिब्रिटीज़ हैं जो इस मामले को दबाने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ मैगजीन्स हैं, कुछ न्यूज़पेपर्स हैं जो अभी तक इस तरीके की तमाम तरीके की बिना तर्कों वाली चीज़ें Sushant Singh Rajput को लेकर लिखती रहती हैं। पर एक तरफ से जो गुहार लगाई जा रही है फैंस हो या फिर पूरी दुनिया की तरफ से ही, आपको अभी पता है कि उनके फैंस जो हैं वो इस चीज़ को लेकर जस्टिस चाहते हैं लेकर, क्या फ़र्क पड़ेगा उन लोगों पे जो इन मामलों को दबाने की कोशिश कर रहे हैं?
देखिए शैलेंद्र जी, एक चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जो दबाने की कोशिश कर रहे हैं, सबसे पहला संदीप सिंह ने बोला कि Bollywood में कोई नेपोटिज्म नहीं है, उसका जवाब दे देता हूँ, पढ़ ले जा करके, व्यूवर्स को भी बताना चाहता हूँ। आयुष्मान खुराना ने,
संदीप सिंह जो सुशांत सिंह को अपना बड़ा दोस्त मानते थे। अच्छा
जी बिल्कुल, आयुष्मान खुराना उसने बुक लिखी है, उसने बुक लिखी है my journey in Bollywood 2015 के अंदर, cracking the code my journey in Bollywood book का पूरा नाम है। उस बुक के अंदर आयुष्मान खुराना ने बताया है कि मैं रेडियो, रेडियो जॉकी हुआ करता था, रेडियो जॉकी आरजे हुआ करता था एफएम में। मैंने Karan Johar का इंटरव्यू लिया, मैंने उनसे नंबर मांगा कि सर मैं ऑडिशन देना चाहता हूँ आपके प्रोडक्शन हाउस में। उसके बाद में Karan Johar ने उनको लैंडलाइन नंबर दे दिया। उस लैंडलाइन नंबर पे आयुष्मान खुराना ने फ़ोन मिलाया, कई बार फ़ोन उठाया नहीं, लास्ट में फ़ोन उठा करके उन्होंने ये बोल दिया हम तो स्टार लोगों के साथ काम करते हैं, स्टार लोगों के साथ में, आपके साथ हम काम नहीं कर सकते। 16 दिसंबर 2018 को आयुष्मान खुराना ने कॉफ़ी विद करण में Karan Johar के मुंह पे बोला कि भाई आपने मुझे एक लैंडलाइन नंबर दिया था और आपने कहा हम तो स्टार का, उसका चेहरा उतर गया उसी वक्त। जा करके हॉट स्टार पे कॉफ़ी विद करण का 16 दिसंबर 2018 का वो एपिसोड देख लें, विकी कौशल के साथ में है। ये मैं बता रहा हूँ, संदीप सिंह भी जा करके देख ले। और दूसरी बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये तो एक लाइव मैंने एविडेंस दिया इस बात का, नेपोटिज्म का एविडेंस सुन लीजिए आप। अब दूसरी बात यह है कि इन लोगों ने जो नेपो किड्स को Salman Khan Film से हीरो के अंदर उन्होंने किसको लॉन्च किया है? सूरज पंचोली को और आतिया शेट्टी को। Karan Johar ने आलिया भट्ट को लॉन्च किया, वरुण धवन को लॉन्च किया किया इन लोगों ने, ठीक है। अपने प्रोडक्शन हाउस में जिस तरीके से ये इनको लॉन्च कर रहे हैं, इन बच्चों को लॉन्च कर रहे हैं, उनको लिए लीड रोल दे रहे हैं, लेकिन अब साइड रोल किसको दे रहे हैं? साइड रोल दे रहे हैं आउटसाइडर लोगों को। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि ये जो सारा मामला वहाँ पे है, नेपोटिज्म भी वहाँ पे है, और वो उसके अंदर लिखा है I P C three zero eight कहती है अगर कोई सुसाइड के लिए प्रोत्साहित करता है उसके लिए दस साल की सज़ा है। हालांकि ये ज़रूरी नहीं है वो सुसाइड हो, वो मर्डर हो सकता है। अभी पता है क्या एक न्यूज़ चली आ रही है, न्यूज़ क्या चली आ रही है कि भाई वो तो सुसाइड साबित करने के वो कारण बताए जा रहे हैं कि ऐसे अंदर से लॉक कर दिया, ये स्टोरी प्लांट करवाई गई है ताकि उसे कवर अप किया जा सके। Mumbai पुलिस पूछताछ तो कर रही है, लोगों, कुछ लोगों को बुला रही है, रोज़ बुला लेती है किसी ना किसी को और उनसे सात आठ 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 घंटे पूछताछ करती है, बाद में उसको वो कर रहे हैं। ये मैंने थोड़ी कहा, Subramanian Swamy ने कहा है। अब रही बात उसकी कि न्याय मिलने की बात है, कोई रोक नहीं सकता न्याय मिलने से। Subramanian Swamy जब आ जाते हैं ना किसी मामले में, वो जेम्स बॉन्ड है। Subramanian Swamy जिस भी मामले में आज तक आए हैं ना, वहाँ सफलता मिली है। पूरी भारत की मीडिया सुनंदा पुष्कर थरूर के मामले में आत्महत्या आत्महत्या चला रही थी, धुआंधार धुआंधार, और फिर हाई कोर्ट से भी एंटरटेन नहीं हुई उनकी याचिका, सुप्रीम कोर्ट में चार्जशीट लग गई शशि थरूर पे, ड्रग्स ओवरडोज उसका कारण बताया गया था। अब कहाँ गई मीडिया, कहाँ गई मीडिया आत्महत्या बताती फिर रही थी उस मामले में। ये कोई, ये देखिए क्या है, एविडेंस होने चाहिए, आप कोर्ट में जाकर के उन्हें प्रूव कर सकते हैं। Subramanian Swamy ही वो व्यक्ति हैं, मैं कह सकता हूँ शरण जी आपको, वो इस मामले में न्याय दिला सकते हैं। केंद्र सरकार से उन्होंने गुहार लगाई है, नहीं तो सुप्रीम कोर्ट इसमें सीबीआई की जांच की मुझे यकीन है, इस देश की जनता के आधार पर मुझे यकीन है, उसमें वो रिकमेंड कर देंगे। और एक फाइनल बात आपको बात बता देता हूँ, व्यूवर्स का इसमें बहुत बड़ा योगदान है और इतना बड़ा कैंपेन Pyara Hindustan पे भी इतने सारे इंटरव्यूज़ हुए हैं और इसमें सिर्फ मेरा हमारा योगदान नहीं है, जो जो यहाँ पे पैनलिस्ट हैं, ये शैरन जी ने इतने सारे इंटरव्यू कर डाले हैं। मैं आपको क्या कह सकता हूँ कि इनको भी व्यूवर्स आप जितना प्यार हमें देते हैं कमेंट्स में, मेरे लिए आप इतना लिखते हैं, मैं कहता हूँ शैरन जी का भी योगदान हमसे कम नहीं है और हमसे दुगना योगदान है इनका, क्योंकि हम तो आपको कोई बात बता के चले जाएंगे, लेकिन यहाँ पे थॉरोली उसकी स्टडी करती हैं और आप हमसे वो चीज़ें निकलवाती हैं जो जो चीज़ें रेलेवेंट है इस विषय में। बस मैं यही बात कहना चाहता हूँ, आप लोग खड़े रहिए, आप पीछे मत हटिए। आपने ट्विटर हैंडल पता, आपने Karan Johar की हालत ख़राब कर दी है इसको ट्विटर हैंडल पे लिख लिख करके। अब ये क्या क्या हो रहा है वहाँ पे, खलबली मच गई। अब न्यूज़ प्लांट करवा रहे हैं, Karan Johar तो डिप्रेशन में चले गए। अरे किसको बेवकूफ़ बना रहे हो भैया? आ, नीतू कपूर की party में सेलिब्रेशन कर रहा था खुलेआम और हमको बेवकूफ़ बना रहा है। ऐसे नहीं चलेगा, ऐसे कोई आप किसी को बना नहीं सकते, क्योंकि अब ये बनने वाली Public नहीं है, इतनी क्वालिफाइड Public हो चुकी है। उनको ये भी पता ब्लाइंड आइटम चलती है, ब्लाइंड आइटम न्यूज़ आप प्लांट करवाया करते हो, ये सबको पता है। Bollywood में ना आपके जो पत्रकार है ना, घर पे खाना खाते हैं आपके रोज़, उनसे आप लिखवा लिया करते हो। धन्यवाद।